जो पसर देवी उनका नाम है, माँ एकदम लेटी हुई हैं। ये देखें और इसके नीचे कहा जाता है, अभी हमें ये जानकारी मिली है कि इसके नीचे कुआँ है। जब हम यहाँ से कोई भी कुछ भी चढ़ावा, फल, फूल या कुछ चढ़ाते हैं तो नीचे कुआँ में चला जाता है। ये एकदम अद्भुत है, चमत्कार है कि नीचे कैसे यहाँ पहाड़ पर कुआँ रहा होगा। नमस्कार, मेरा नाम है अवधेश पाल और आप देख रहे हैं Janta ka Raj। एक बहुत ही शानदार कवरेज के साथ मैं आपके साथ हूँ और ये जो हम आपको जगह दिखा रहे हैं, कैमरे में आपको दिखाई दे रहा होगा, जय माँ पसर देवी किला जो नरवरगढ़, यहाँ हम लोग एमपी के शिवपुरी ज़िले में हैं और ये नरवरगढ़ किला है। किले के लगभग 300-400 फुट ऊपर ये माता यहाँ विराजी हैं और उनका पसर देवी नाम जो आप देख रहे हैं लिखा है। इस किले की, इस मंदिर की बहुत खासियत है और इस जो माता हैं यहाँ विराजी हैं, राजा नल जो महाभारत कालीन है, राजा नल, उनकी पत्नी दमयंती, उनकी प्रेम कहानी यहाँ से जुड़ी है। और राजा नल जो उनकी माता हैं, इन माता जी से उन्होंने वरदान मांगा था, राजा उनके यहाँ कोई पुत्र नहीं हो रहा था, तब जाके राजा नल हुए हैं। और यहाँ जब आप देखेंगे कि यहाँ ताला बंद है, यहाँ कोई ऐसे पुजारी नहीं है, ना कोई है, जो भी यहाँ पर पर्यटक आते हैं देख कर जाते हैं। और माँ जो पसर देवी उनका नाम है, माँ एकदम लेटी हुई हैं, ये देखें। और इसके नीचे कहा जाता है, अभी हमें ये जानकारी मिली है कि इसके नीचे कुआँ है। जब हम यहाँ से कोई भी कुछ भी चढ़ावा, फल फूल या कुछ चढ़ाते हैं तो नीचे कुआँ में चला जाता है। ये एकदम अद्भुत है, चमत्कार है कि नीचे कैसे यहाँ पहाड़ पर कुआँ रहा होगा। और ये कितना पुराना इतिहास है, 1500 ईस्वी पूर्व का है, बताएं। महाभारत कालीन यहाँ पर राजा नल का इतिहास है। ये नरवरगढ़ किला है जो शिवपुरी ज़िले में मध्य प्रदेश में पड़ता है। बहुत ही अच्छी जगह है, यहाँ देखने के बाद अलग ही लग रहा है। यहाँ लोग बहुत कम है, यहाँ अभी पर्यटक हैं, ये सावन का महीना है, लेकिन यहाँ पर जब लोग आते हैं तो इक्का दुक्का लोग आते रहते हैं। कम से कम देखेंगे तो किले की जो बाउंड्री है वो 36 किलोमीटर में फैली है, लेकिन इस मंदिर का जो प्रांगण दिख रहा होगा कैमरे के पीछे श्री किशन ने दिखा रहे हैं कि लगभग यहाँ प्रांगण बहुत है और यहाँ पर कई लोग यहाँ सेवक आए हैं जो देखें घंटा बहुत पुराना लग रहा है और यहाँ सुकून बहुत है। यहाँ कोई पुजारी नहीं है, लेकिन यहाँ पर आकर आप आराम से समय बिता सकते हैं। और पसर देवी माँ अगर नरवरगढ़ किला देखने आते हैं तो पसर पसर देवी माता का मंदिर आप ज़रूर देखने आएँ। और हम आगे आपको वीडियो में सबसे महत्वपूर्ण, क्योंकि सावन का महीना है तो जो आल्हा ऊदल है हमारे महोबा के, उनका इतिहास इस नरवरगढ़ किला से जुड़ा हुआ है। यहाँ की फुलवा थी तो कहानी हम आपको बताते हैं कि कहाँ ऊदल को कैद कर लिया गया था और फुलवा कहाँ पर नहाती थी, वो सारी जानकारी आगे किले में जुटाएंगे। चलते हैं।